किसानवाई नमस्कार हम खड़े हैं धान के एक खेत में जिसमें सीधी बिजाई की गई है धान की यह हमारी एक नई किसम है पूशा 1850 जिसमें की जो जोका रोग यानि ब्लास्ट की बिमारी बिल्कुल नहीं लगती है उसी के लिए संभा मसूरी जो बहुत प्रचलित किसम है उसका सुधार करके इसको बनाया गया है इसकी बुआई 18 जून को की गई थी और धान की सीधी विजाई हम लोगों ने तर बतर बिली से की थी पहले खेत में पानी लगाया था पानी लगाने के बाद जब बत्तर आ गया उसके बाद खेत की अच्छी तरह से जुताई करके पटा लगा करके और फिर से बुआई कर दी थी लेकिन हुआ कि उसके तुरंद बाद जो है बरसात हो गई बरसात होने से पपड़ी जम गई थी खेत में उससे अंकुरन में दिक्कत आ रही थी तो हम लोगों ने उसमें दुबारा पानी लगाया था इसके बाद इतना बढ पड़े लेना पड़ेगा कि क्या आपको करना है इसके अलावे पौधों की संख्या परियाप्त हो जैसे हम रुपाई जब करते हैं तो प्रती स्क्वार मीटर करीब हम 33 पौधे बरकडार रखते हैं तो उसी तरह से पौधों संख्या सीधी वीजाई में हमको बरकडार बुआई के बाद फसल करीब 25-30 दिन के हो जाती है उसमें फुटा हो जाता है तो उसमें खेत में पानी लगा करके और ऐसी जगों पे जहां पे कल्ले फुटे हो उन पौधों को उखाड करके उनको फाड करके और दुबारा उनकी रुपाई कर दीजिए तो इसे जो खेत म गैप है वो पूरा भर जाएगा और आपकी पैदावार बहुत अच्छी आएगी अब इसमें इस खेत को देख करके कोई भी आदमी यह नहीं कह सकता है कि यह धान की सीधी विजाई की गई है या इसमें धान की रुपाई की गई है इतना बढ़िया इसमें पौधों की संक है और इस से जो है हमारा वातावरान के ऊपर भी इसका सकारात्मक वहाँ पड़ता है कुछ समस्याएं है धान की सीधी विजाई में जैसे खात्पतवार नियंतर नों सबसे बड़ी चुनोती है और इसके लिए बुआई के तुरंत बाद बहतर घंटे के अंदर पैंडी मि हो जाती है तो उसमें हम नामनी गोल्ड का चिल्काव करते हैं इसे नियंतर पूरा अच्छी तरह से हो जाता है अब यह फसल आपकी 35 दिन की हो गई है तो इसमें जो समस्याएं हैं उसमें मुखरूब से आपका पती लपेट और तनाचे दकी यह दो कीट आते हैं इनका नि किनारे सूख जाते हैं और देख रहे हैं कि जो बीच का सिया है पती का वहां से सूखना सुरू होता है किनारे सूख जाते हैं और इस प्रकार से यह नीचे की तरफ बढ़ता है तो यह पती के जुलसा रोग का जो है मुख्य लक्षन है इस बीमारी के नियंतरन के लिए स्टेप्टो साइक्लीन नामक दबा 6 ग्राम प्रती एकर के हिसाब से करीब 200 लिटर पानी में डाल करके इसका छिड़काओ करें तो इसका नियंतरन हो जायेगा और इसके प्रवंधन के लिए दूसरी जो सबसे जरूरी बात आपको करनी है वो यह है कि खेत में पानी थोड़ी देर के लिए आप निकालने खेत को शुखा रखें और नत्रजन खादों का प्रियोग जो है उसको थोड़ा सा सिमित कर दें अगर नत्रजन का प्रियोग जादे मातरा में किया जाता है तो पत्ती का जोसा रोग हो जादे आता है किसान भायों जैसा कि मैंने आपको बताया कि पत्ती लपेट और तना छेदक कीट का भी प्रकोप हो सकता है इसके नियंतरन के लिए आपको जो है कई दवाएं हैं जिस इसके अलावे आपका जो है फ्लूवेंडास माइड एक दवा आती है जो फेम के नाम से बजार में मिलती है इसका प्रियोग कर सकते हैं करीब 30 मिलिटर दवा 200 लिटर पानी में घोल करके इसका चिलगाओ करें तो इससे भी नियंतरन होता है अगर हम बात करें जोंका रोग की यानि ब्लास्ट की विमारी की और इसके साथ सीथ ब्लाइट की तो उसके नियंतरन के लिए आपको एजाक्सी स्ट्रॉबिन और डाई फेनकोना जोल ये दव जो एजाक्सी स्ट्रॉबिन है उसको टेवी कुना जोल के साथ मिला करके फॉली क्लोर एक दवा आती है जो की 300 मिली लिटर दवा अगर 200 लिटर पानी मिला करके इसका शुड़काओ करें तो ये दूनों ब्यमारियों का जिसमें सीथ ब्लाइट और ब्लास्ट इनका प्रव